Hello everyone, this is Ravi Chandra UPSC CSE, welcoming all on Samarth IAS and Judiciary. Environmental law के केसेस की बात कर लेते हैं। Water Act मैंने आपको पढ़ा दिया, Water Act के केसेस जो भी हैं उसके बारे में बात कर लेंगे। पार्ट वन है ये, पार्ट टू भी जल्दी आ जाएगा। तो हम केसेस के सेपरेट वीडियोस बना रहे हैं। आप लोग कहते हो सिंगल सिंगल वीडियो बना दो, देखो पचास केसेस हैं, पचास वीडियो बनाना पड़ेगा। उससे अच्छा कि एक वीडियो में तीन चार केसेस को कवर कर देता हूँ, तो इससे आपके भी कम वीडियोज़ में हो जाएंगे और आपको भी लगेगा कि कुछ देखा ना, दो मिनट तीन मिनट में क्या देखोगे आप, याद भी नहीं रहेगा, कई बार रिलेट भी नहीं कर पाओगे, मुझे भी तकलीफ होती है। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। आप लोगों का प्यार बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सपोर्ट करिए, जितना प्यार करेंगे उतना इंपॉर्टेंट है। देखिए water prevention and control of pollution act nineteen seventy four के जो केसेज हैं वो हैं जैसे एमसी मेहता का केस है, मैंने आपको पढ़ा दिया, ठीक है। और मैंने बोला था Water Act मतलब Air Act भी पढ़ लिया आपने साथ साथ, कोई दिक्कत है नहीं। देखो एमसी मेहता का केस है, नाइनटीन जो आपका नाइनटीन एटी एट का केस है। M S Delhi bottling company private limited का मैंने आपको रेफरेंस दे चुका दे दिया है पहले भी, तो Water Act पढ़ाया था। और म्यूनिसिपल काउंसिल रतलाम वर्सेस वारदी चंद का केस है। और स्टेट ऑफ एमपी versus Kedia leather and liquor limited, forum prevention of environment and sound pollution, इसका अलग केस है, उसके बारे में बताऊंगा जल्दी ही। And Varun Seth versus police commissioner NGT का केस है, इसके बारे में बताऊंगा। तो अपन इस वीडियो में एक ऊपर के चार केसेस की बात कर लेंगे, उसके बाद स्टेट ऑफ एमपी का पार्ट टू में बात कर लेंगे। एमसी मेहता का जो केस है उसको Ganga Pollution Case और कानपुर टैनरीज केस भी कहते हैं, चमड़ा उद्योग से रिलेटेड है ये। इसको एक गंगा Ganga Pollution Case क्यों कहते हैं, बहुत फेमस है, अगर गूगल करोगे Ganga Pollution Case तुरंत आ जाएगा। एमसी मेहता जाने माने इन्वायरमेंटलिस्ट और आ, क्या नाम है, लॉयर भी हैं बहुत बड़े। अब हुआ क्या, इसके फैक्ट्स को समझ लीजिए, आपको मैं बता देता हूँ। मैंने आपको पहले ही बोला था कि जो बॉडीज बनाई जाती हैं सीपी, जैसे सीपीसीपी है, स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है, तो उनका रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होता है कि वो वाटर पॉल्यूशन को क्या करेंगे, कम करेंगे, प्रिवेंट करेंगे, कंट्रोल करेंगे। तो इस केस के फैक्ट्स को देखिए, फिर मैं आपको रिलेट करता हूँ इसे। कानपुर शहर जो आपको पता है गंगा नदी के किनारे है बसा हुआ, एक बहुत ही अच्छा शहर है, और वहाँ पे बहुत सारे चमड़ा उद्योग थे, बहुत बड़े बहुत बड़े लेवल पे, पैमाने, बहुत बड़ा पैमाने पे थे वो, बहुत ज़्यादा नंबर था उनका, ठीक है। अब ये टैनरीज क्या करते थे, ये जो चमड़ा उद्योग वाले थे, इनका क्या करते थे, वहां से जो भी ट्रेड एफ्लुएंट्स निकला या जो भी सीवेज मतलब क्या बोलते स्लज निकला, ये वो इनडायरेक्टली और डायरेक्टली गंगा नदी तक इनका पहुंच रहा था, ठीक है। इनडायरेक्टली और डायरेक्टली कहाँ तक पहुंच रहा था, गंगा नदी तक। अब इससे क्या हो रहा था कि गंगा नदी जो हो रही थी वो पोल्यूट हो रही थी। अब आर्टिकल थर्टी टू आपको कहता है रिट पिटिशन के लिए, तो इसी की वजह से सुप्रीम कोर्ट की बात पहुंची है ना, एमसी मेहता लेके गए रिट पिटिशन के रूप में, और उन्होंने मैंडमस इशू करने की बात कही। किसके लिए, कि जो बॉडीज़ हैं, जो कानपुर म्यूनिसिपल बॉडीज़ है या फिर जो भी स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की बॉडी है वहाँ पे लोकल बॉडीज़, वो ढंग से काम नहीं कर पा रहे, और इन टैनरीज को रोको आप, क्योंकि टैनरीज का ना तो अपना कोई परमानेंट, ना तो कोई अपना प्राइमरी स्टैब्लिशमेंट है, ना कोई सेकेंडरी स्टैब्लिशमेंट है, किस चीज़ का ट्रीटमेंट इफ्लुएंट्स। मैंने आपको बोला था कि एक ट्रीटमेंट प्लांट बनाते हैं जिससे कि इफ्लुएंट्स वगैरह को कंट्रोल कर सके कि कैसे साफ सफाई हो, मतलब you know अगर आप कचरा निकाल रहे हो तो आप उसको सफाई करने का भी आप ही के पास होना चाहिए सोल्यूशन, वो आप सेटअप कर नहीं रहे हो। तो इसके वजह से बात पहुंची कोर्ट में। अब इस बात को समझ के आप, इशू दो ही था, एक तो इन टैनरीज को करो, रोको पहले, और दूसरा ये जो बॉडीज हैं रिस्पॉन्सिबल हैं जो मतलब आ, काम नहीं कर पा रही उनको भी आप क्या करो, कुछ ऑर्डर करो। तो इस वजह से केसेस पहुंची बाद में। अब ऑब्जर्वेशन क्या हो उसको समझिए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि देखिए वाटर बहुत ही प्रीसियस है, बहुत ही प्रीसियस एलिमेंट है लाइफ का, बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है नेचर का। और रिवर वैलीज हैं, एक ऐसी वैलीज हैं रिवर के साथ में या फिर घाटियों के किनारे, नदियों के किनारे हमारी पूरी सिविलाइजेशन रही है। तो रिवर को हम लोग क्या बोलते हैं, क्रैडल ऑफ सिविलाइजेशन का एक एरिया है जहाँ पे बहुत ज़्यादा हड़प्पा देख लो, इंडस देख लो, सब वही तो थ्राइव हुई है, वहीं तो बनी है, वहीं से तो हम हमारे अस्तित्व है ह्यूमैनिटी का। अब सिर्फ गंगा, इस बात पे कि गंगा नदी के पास प्यूरिफाइंग कैपेसिटी है, साइंटिफिक रीजन भी इसके पीछे कि वो प्यूरिफाई करती वाटर को, तो इसकी वजह से उसको जितना मन चाहा पोल्यूट नहीं कर सकते, ये बात कोर्ट ने कहा। और at the end of the day court ने ये बोला कि जो फाइनेंशियल कैपेसिटी ये कह रहे थे ना ये टैनरी चमड़ा उद्योग वाले कि सर हम नहीं स्टैब्लिश कर पा रहे हैं कर पा रहे हैं क्योंकि हमारे पास पैसा नहीं है, और हमारे पास पैसा अगर है तो हम प्राइमरी कर रखा है हमने, सेकेंडरी करेंगे तो फिर हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। प्राइमरी मतलब फर्स्ट स्टेप कर लिया आपने, मान लो यहाँ पे कुछ इफ्लुएंट बच गया तो सेकेंडरी वाले से पास होने से पहले वो साफ हो जाता था। तो बहुत सारे ने तो प्राइमरी वाला कर रखा था, पर किसी ने तो कुछ भी नहीं कर रखा था, कुछ किसी ने सेकेंडरी नहीं किया हुआ था। अब ये बात कह रहे थे कि हमारे पास पैसा नहीं सर, अगर पैसा करेंगे तो सेकेंडरी का अगर हमने स्टैब्लिशमेंट करा तो हमारे पास बचेगा कुछ नहीं। तो कोर्ट ने कहा कि देखो ऐसा है कि ये जो तुम कह रहे हो ना कि पैसा नहीं है, तो एक मैंने आपको लेबर लॉ जब पढ़ाया था ना इंडस्ट्रियल लॉ लास्ट टाइम, तो मैंने आपको एक बात बताया था कि कोर्ट ने एक केस पे कहा भी था कि अगर आपके पास पैसा नहीं है कंपनसेशन देने के लिए या फिर मिनिमम बेस देने के लिए, तो फिर आपको कंपनी चलाने का भी अधिकार नहीं है। वो सेम चीज़ यहाँ पे भी, अगर आपके पास कैपेसिटी नहीं है कि आप क्या करो इस तरह के प्लांट बनाओ, ट्रीटमेंट प्लांट्स बनाओ, तो आपके पास कैपेसिटी नहीं है तो आप नहीं चला सकते प्लांट, इस तरह के आप क्या है मतलब उद्योग नहीं चला सकते, ये बात कोर्ट ने कही। ठीक है, तो ओवरऑल समझ गए इसमें क्या बोला कोर्ट ने, आप आराम से समझ गए होंगे कि टैनरी जो है उसको बंद करो, अगर आप प्लांट सेटअप नहीं कर पा रहे तो बंद करो, अगर मैकेनिज्म नहीं है आपके पास तो उसको खत्म कर दो, अगर है तो ठीक है आप सेकेंडरी स्टैब्लिश करो, और अगर दोनों में से कुछ नहीं कर रहे हो तो आप अपने यहाँ से हटाओ, कहीं ऐसे जगह पे रखो जहां पे आपको after lots of you know impact assessment आपको क्या किया जाए, एक तरीके से बोलते हैं ना कि बहुत कुछ देखने के बाद आपको वहां पे लाइसेंस दिया जाए कि आप यहाँ पे आराम से चमड़ा उद्योग स्थापित कर सकते हैं। अगर वहां पे भी आप इस तरह का कोई काम करोगे तो सेम प्रिंसिपल लागू होगा उधर भी। पहली चीज हो गई। इशू दूसरा था म्यूनिसिपालिटी को तो बहुत रगड़ा उन्होंने, कानपुर म्यूनिसिपालिटी के, तुम कर क्या रहे हो, तुम्हारी काम क्या है, तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, कहाँ गई तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी। ठीक है, अगर आप पब्लिक न्यूएंस से देखो, उन्होंने कोर्ट ने कहा कि it's a public nuisance, public in large को देखो तो आप पब्लिक कितना बड़े लेवल पर सफर हो रही है और आप कुछ कर ही नहीं रहे हो, तो क्यों हुआ, what is the what is the reason कि हम कानपुर म्यूनिसिपालिटी को स्टैब्लिश करके रखेंगे। तो पब्लिक न्यूएंस का वो देते हुए कोर्ट ने बहुत ज्यादा इनको लताड़ लगाई। बाद में ऐसा ही एक केस कलकत्ता में भी हुआ था, तो कलकत्ता में भी सेम चीज साइंटिफिक इनोवेशंस और सारी चीजों को मद्देनजर रखते हुए गिल्टी पाया गया इन बॉडीज को, और इनको बाद में बहुत ज्यादा क्लीननेस ड्राइव, अवेयरनेस ड्राइव, इन सब चीजों से रिलेटेड आपको क्या किया गया, रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई कि आप इनको क्या करो, आप पोल्यूशन से रिलेटेड जो भी है उसको कम करो, कंट्रोल करो, अदरवाइज आपको भी बंद कर दिया जाएगा। मतलब ओवरऑल इनको बहुत ज़्यादा लताड़ लगाई गई, इन बॉडीज को बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल माना गया था। ये भी बात समझ गए। इतनी सी बात है चमड़ा उद्योग की, Ganga pollution case. Second case की बात कर लेते हैं। देखो सेकंड केस जो आपका है वो मैंने आपको देखो जो सेकंड केस है आपका ना उसमें उसको मैंने आपको रेफरेंस में बता दिया है। M S Delhi bottling company private limited versus CPCB में क्या बोला था कि आपको सेक्शन 16 3 और 51 अगर याद हो तो मैंने आपको बोला था कि उसमें दो पार्ट्स में डिवाइड करना होता है। एक सेंट्रल बोर्ड अपनी लेबोरेटरी में भेजती है प्लांट, एक इफ्लुएंट, ट्रेड इफ्लुएंट या जो भी आपने वहां से बोतल बनाया है कि यहाँ पे देखो हम सैंपल के रूप में ले जा रहे हैं, तो एक आप सेंट्रल बोर्ड के लेबोरेटरी में भेजोगे, एक सेंट्रल गवर्नमेंट जो सेक्शन 51 के अंदर रेफर बनाती है उनको भेजना पड़ता है। और at the end of the day central जो गवर्नमेंट एस्टैब्लिश करती है उसके लेबोरेटरी का जो सैंपल से रिजल्ट आता है उसको ज़्यादा तवज्जो दी जाती है। अब इस केस में यही किया गया था कि दिल्ली कंपनी जीत गई थी क्योंकि ये जो सीपीसीबी थे ना, इनके एम्प्लॉय ने ऐसा नहीं किया था, इनके कहने के बावजूद नहीं किया था कि एक सेंट्रल गवर्नमेंट को भेजो और एक यहाँ भेजो, एक ही बोतल में रखा और अपने लैब में चेक करके रिपोर्ट बना दिया था। तो इस वजह से ये केस हार गए थे, क्या नाम है सीपीसीबी वाले, ये मैंने आपको बता हुआ है, बता दिया पहले। रतलाम वाला केस देखिए, बहुत इंटरेस्टिंग केस है, आपको भी समझ में आ जाएगा क्या था। म्यूनिसिपल काउंसिल रतलाम वर्सेस भारती चंद का केस है। अब इसमें क्या होता है, सेक्शन 133 सीआरपीसी का केस है, Judicial एक्टिविज्म का भी केस बोलते हैं इसको, कि इसमें Judiciary ने अपना दिमाग लगाया था थोड़ा सा। अब है क्या फैक्ट तो समझिए, फिर समझ में आ जाएगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। रतलाम आपको पता है मध्य प्रदेश मालवा रीजन का एक बहुत अच्छा शहर है। वहां पे एक, आप दिल्ली में हो बाहर में कहीं से भी आप वीडियो देख रहे हो, आपके सर में चीजें आराम होंगी, बिल्कुल होंगी, आम बात है एकदम। ओपन है सब सीवेज प्लांट ओपन है, मतलब नाला ओपन है बिल्कुल, वहां से पानी निकल रही है, गंदगी निकल रहा है, स्लज निकल रहे हैं, ट्रेड इफ्लुएंट्स निकल रहे हैं, गंदगी आ रही है, पूरी बू बदबू आती है। तो at the end of the day होता क्या है, इम्प्रॉपर सैनिटेशन और क्लीनलीनेस ना होने की वजह से बहुत प्रॉब्लम होता है वहां पे आसपास के लोगों को। अब इसे पंजेंट स्मेल हो रहा था, ऐसा ही सेम केस रतलाम में हो रहा था। अब लोकल अथॉरिटी जो भी बॉडी से रतलाम म्यूनिसिपैलिटी वो बिल्कुल एक्शन नहीं ले रही थी। अब चाहे जो भी वजह हो, एक्शन तो नहीं ले रहे थे ना। अब ये लोग पहुंचे एसडीएम के पास, एसडीएम मानो एडीएम के पास पहुंचते हैं, मान लीजिए एसडीएम के पास यहाँ पे पहुंचते हैं इस केस में, और सेक्शन 133 के अंदर एसडीएम के पास पावर है। क्या पावर है कि अगर पब्लिक नुएंस हो रहा है, पब्लिक इन लार्ज को इंपैक्ट हो रहा है, सिर्फ इंडिविजुअल को नहीं पब्लिक इन लार्ज को भी अगर होता है, तो आप अपने लेवल पे, एग्जीक्यूटिव लेवल पे एक्शन ले सकते हैं कि कुछ भी ऐसा करो जिससे कि उसको कम किया जा सके, चाहे वो मान लीजिए कोई ट्रेड को रिलेटेड है, कोई ऑक्यूपेशन से रिलेटेड है। ओवरऑल अगर बड़े से बड़े ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को तकलीफ हो रही है, मान लीजिए आप सड़क पे जा रहे हो, अब एक जगह बीच में बैरिकेडिंग कर रखा है किसी ने इलीगल, अब उसे पूरे पूरे लोगों को दिक्कत हो रही है, उसको हटाने का ऑर्डर दिया जाएगा और हटाना पड़ेगा, इसका भी अपना पनिशमेंट है। तो इसी के मद्देनजर एसडीएम के पास पहुंचे तो एसडीएम ने बिल्कुल ऑर्डर दे दिया कि हटाए हटाओ, ये क्या बात है, इतने दिनों से गंदगी आ रही, तुम सफाई नहीं कर रहे रतलाम म्यूनिसिपालिटी को। अब रतलाम म्यूनिसिपालिटी वाले ने इस ऑर्डर को मानने से पहले इन्होंने केस कर दिया, काउंटर केस, इन्होंने बिल्कुल कोर्ट में लेके चले गए इस एसडीएम साहब को, बताओ एसडीएम के पास पावर ही नहीं है ऐसा कुछ है ना। तो जब बात है सुप्रीम कोर्ट पहुंची तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ये जो तुम फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट का वजह दे रहे हो ना कि सर हमारे पास पैसा नहीं है इसलिए हम सफाई नहीं कर पा रहे, ये बहुत ही बेकार के वो आप दे रहे हो, क्योंकि आठ साल से तुम केस तो लड़ रहे हो, आठ साल से केस लड़ने की कैपेसिटी है तुम्हारे पास, लेकिन तुम्हारे पास सफाई करने की कैपेसिटी नहीं है।
बाद में तीन केसेज आए, तीन मुद्दे आए, तीन इशूज थे, देखो कौन कौन, मतलब तीन ऑब्जर्वेशन पॉइंट बोल सकते हो कि power of SDM under section 133 क्या होता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ म्यूनिसिपैलिटी क्या था और फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट। तीनों में सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल फेवर किया पब्लिक इन लार्ज को। कहा देखो 133 के अंदर पावर है एसडीएम को कि सिर्फ इंडिविजुअल को ही नहीं, पब्लिक इन लार्ज अगर पब्लिक न्यूएंस हो रहा है तो किसी भी तरीके का उसको हटाने का पावर है, उसको सोल्व करने का पावर है। और अगर तुम नहीं मानोगे तो सेक्शन 188 आईपीसी के अंदर भी तुमको, तुम्हारे ऊपर भी एक तरीके से क्या हो सकता है, आ, आ, बोल सकते हैं ना कुछ क्रिमिनल ब्रीच होता है कि आपने मतलब उसको क्या बोलते हैं, कंटेम्प्ट का केस लगाया जा सकता है कि तुमने एक एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के ऑर्डर को पालन नहीं किया। तो देख रहे हो कितनी बड़ी पावर दी गई पब्लिक न्यूएंस के मद्देनजर रखते हुए 133 के अंदर ओके कर दिया गया, बात मानी गई। रिस्पॉन्सिबिलिटी म्यूनिसिपैलिटी मैंने आपको पहले ही बोला पब्लिक न्यूएंस का वजह है, तो आपको एक्ट तो करना ही पड़ेगा। तुम पैसे मांगो गवर्नमेंट से, गवर्नमेंट को भी लताड़ लगाए कि आप गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट से इनका पैसा मांगो, इनको you know पैसे दो रेगुलर लेबर म्यूनिसिपैलिटी को ताकि ये काम कर सके, लोगों को दिक्कत ना हो। और फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट का बहाना आपको समझ में आ गया कि वो बिल्कुल बेवजह का बहाना था। तो ओवरऑल पब्लिक इन लार्ज को सपोर्ट किया गया इस केस में। म्यूनिसिपल काउंसिल रतलाम वर्सेस वरदीचंद का केस, इतनी सी केस थी। ये दो केसेस, तीन केसेस मैंने आपको बता दिए। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं आगे बताऊंगा जो भी है Water Act का जो भी केसेस है उसके पार्ट टू में। Thank you.